नमस्कार, नमो राघवाय। मित्रों, 4 जून 2024 का एक विशिष्ट दिन है। लोकसभा चुनाव 2024 का अंतिम परिणाम की प्राप्ति हो जानी है। तीसरी बार क्या प्रधानमंत्री माननीय मोदी जी शपथ लेंगे या फिर कहानी कुछ और होगी? इस वीडियो के पहले <clears throat> 4 से 5 वीडियो में हमने <clears throat> व्याख्यायित किया है कि क्या संभावना बनती हुई नजर आ रही है, भारतीय जनता पार्टी को कितने सीटों की संख्या तक आनी है, एक संभावना के रूप में ऑलरेडी मैं पहले व्याख्यायित कर चुका हूं। लेकिन जिस तथ्यात्मक सवाल के जवाब के रूप में आपके सम्मुख प्रस्तुत हुआ हूं, आपको शायद नाराजगी होगी कि मैं एडवांस के रूप में ऐसी बातें क्यों कर रहा हूं कि किस तिथि को हमारे देश के प्रधानमंत्री माननीय मोदी जी शपथ ले सकेंगे। मित्रों, 4 जून 2024 से 17 जून <clears throat> 2024 तक हमने Panchaang muhurt को खंगाला है। एक शोध संकलन के रूप में हमने इस पे ध्यान दिया है, देखा है। तो एक ऐसी विशिष्ट तिथि का आगमन होता हुआ नजर आ रहा है कि शायद ऐसी संभावना बनती हुई नजर आ रही है कि शायद उसी तिथि विशेष को हमारे देश के प्रधानमंत्री माननीय मोदी जी शपथ लेंगे। एग्जैक्टली जिस मुहूर्त काल में हम कोई नवीन कार्य का आरंभ करते हैं, और वैसे भी हमारे इतने बृहत्तर स्तर के देश विशेष भारतवर्ष के प्रधानमंत्री पद की शपथ की बात यदि होती है तो Panchaang muhurt की बात होनी चाहिए, हमारा सनातन सिखाता है। यह बिल्कुल ऐसी भी बात हो सकती है कि हमारे देश के प्रधानमंत्री माननीय मोदी जी से संबंधित कुछ विशिष्ट धर्मगुरु होंगे जिनके निर्देश डायरेक्शन पे ऐसा होगा। यह भी हो सकता है कि मेरी बातें असत्य हो जाए, परंतु 4 जून 2024 से 17 जून 2024 के इस अंतराल कालखंड में एक ऐसी तिथि मेरे समक्ष, मेरे सम्मुख आ रही है जिसे बताना जरूरी है कि ऐसी बातें मैं क्यों कर रहा हूं। मित्रों, हिंदू धर्म मान्यता के तहत जब हम Panchaang muhurt की बात करते हैं जिसके 5 स्तंभ हैं, अर्थात 5 भाग हैं, उसी इंपॉर्टेंट 5 पार्ट के हिसाब से उसे Panchaang कहा गया है। अर्थात सबसे अच्छी बात है कि हम कोई नवीन कार्य करते हैं तो किस मुहूर्त, किस लग्न, किस राशि, किस नक्षत्र की उस व्यवस्था में हम कोई नवीन कार्य का शुभारंभ करते हैं, उसका इंपैक्ट, उसका परिणाम कैसा आना है, वह डिपेंडेंट मोड में अप्लाई होने लगता है। अर्थात ज्योतिषी शास्त्र का एक इंपॉर्टेंट पार्ट है Panchaang muhurt. मित्रों, 4 जून से 17 जून इन 13 दिनों के अंतराल कालखंड में एक ऐसी विशिष्ट तिथि है जो हमें मजबूर कर रही है कि इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको बता सकूं कि यदि इस तिथि को हमारे देश के प्रधानमंत्री माननीय मोदी जी एक संवैधानिक पद, प्रधानमंत्री पद की शपथ लेते हैं तो बड़ा शानदार होगा, सुंदर होगा। एक संभावना के रूप में बताना, बताने का क्षमा चाहूंगा, बताने का प्रयास कर रहा हूं कि यह तिथि विशिष्ट तिथि क्यों है। मित्रों, अर्थात Panchaang muhurt की बात करते हैं तो उसमें 5 स्तंभ रूपी भाग हैं। अर्थात हम तिथि की बात करते हैं, जैसे शुक्ल पक्ष 15 दिनों का, कृष्ण पक्ष 15 दिनों का, तो शुक्ल पक्ष की एक विशेष जब तिथि होती है तो सुंदर माना गया है। 7 ग्रहों पर आधारित 7 दिन है, वार की बात करते हैं, अर्थात पहली तिथि की बात, और दूसरे भूभाग में देखा जाए तो वार की बात होती है। आकाश मंडल में ताराओं का समूह जब इकट्ठा होता है, जिसे नक्षत्र का नाम दिया गया है, अर्थात 27 प्रकार के नक्षत्र में जब बेहतर नक्षत्र का आगमन Panchaang muhurt के माध्यम से होता है तो शुभ माना गया है। सूर्य और चंद्रमा के मध्य स्थिति वस्त जो व्यवस्था बनती है उससे कुछ योग बनते हैं, अर्थात Panchaang muhurt में जब विशिष्ट योग बनते हैं तो उसे भी बहुत ही बेहतर माना गया है। अर्थात वह कौन सा डेट है, तारीख है जो Panchaang muhurt के तहत मैं यह आपको बताने की कोशिश में लगा हूं। पांचवा भाग इंपॉर्टेंट पार्ट है करण, अर्थात करण की जब बात होती है और राज्याभिषेक की बात होगी, राजतिलक की बात होगी और देश के गरिमामयी पद और संवैधानिक पद, प्रधानमंत्री पद की शपथ की बात होगी तो करण को हम अवॉइड नहीं कर सकते। मित्रों, वह ऐसी विशिष्ट तिथि है 11 जून 2024, जो मंगलवार का दिन भी है, शुभ दिन है। और तिथि में देखा जाए तो शुक्ल पक्ष की Panchami Tithi को वैसे भी शुभत्व शुभकारी माना गया है। मित्रों, योग की बात करते हैं तो उस दिन इतने शानदार योग बनते हुए नजर आ रहे हैं, Sarvarth Siddhi yog. अर्थात इस योग का मतलब होता है कि सभी कार्यों में सिद्धिप्रद वाली व्यवस्था का आगमन होने लगता है। Sarvarth Siddhi yog के पश्चात उसी 11 जून 2024 के उस मंगलवार के दिन में अमृत सिद्धि योग बनता हुआ, अर्थात यह योग कब बन रहा है, दिन के चार बज के तैंतीस मिनट के पश्चात भी अमृत सिद्धि योग की प्राप्ति होती नजर आ रही है। तीसरा योग Ravi yog, अर्थात इतने शानदार योग बने हुए हैं और Ravi yog का तात्पर्य होता है कि सभी कार्यों में शुभता के लाक्षणिक स्थिति को आगमन कराने के लिए मशगूल करता है।
तिथि अच्छी है, वार अच्छे हैं और योग अच्छे हैं। नक्षत्र की बात करें तो उस सुंदर 11 जून 2024 के Ashlesha Nakshatra में यदि हमारे देश के प्रधानमंत्री माननीय Modi जी शपथ लेते हैं, जो बुध का नक्षत्र है, तो शानदार है। मित्रों, करण की जब बात करते हैं, चूंकि राजाभिषेक जैसे कार्य को अंजाम तक पहुंचाने के लिए उस शानदार करण योग में वव योग बना हुआ है, वव करण योग बना हुआ है, अर्थात Panchaang muhurt के सापेक्ष देखा जाए तो शानदार तिथि, शानदार वार है, सुंदर योग बने हुए हैं, सुंदर नक्षत्र का आगमन है और करण योग भी बेहतर दिखाई देता हुआ उस प्रतीत काल अर्थात 11 जून, जो मैंने बताया कि 4 जून 2024 से 17 जून 2024 के इन 13 दिनों के अंतराल कालखंड में 10 जून की बात करेंगे तो 10 जून के सायंकाल में पांच बज के छियालीस मिनट तक वैसे भी भद्रा है। मित्रों, शुक्ल पंचमी की तिथि, मंगलवार का दिन और अमृत सिद्धि योग, Ravi yog और Sarvarth Siddhi yog जैसे शानदार योग बने हुए हैं। Vav Karan योग बना हुआ है और शानदार मुहूर्त कालखंड में यदि हमारे देश के प्रधानमंत्री माननीय Modi जी 11 जून 2024 को शपथ लेते हैं तो इसका इम्पैक्ट, इसका परिणाम बड़ा शानदार आना है। क्योंकि किसी विशिष्ट मुहूर्त में हम किसी नवीन कार्य का आरंभ को अंजाम तक पहुंचाते हैं तो उसका सुखद परिणाम की प्राप्ति निकालने में और एक रिजल्टेंट प्राप्ति में हम जब Panchaang muhurt का सहारा लेते हैं तो उसका बेमिसाल रिजल्ट की प्राप्ति होती है। मित्रों, मेरी बातें सत्य होती है अथवा असत्य, यह मैटर नहीं है। मैंने एक संभावना के तहत इस वीडियो के माध्यम से यह बताने का प्रयास किया कि 4 जून 2024 से 17 जून 2024 के अंतराल काल चक्र में शुभता का लाक्षणिक स्थिति को इंडिकेट करने वाला 11 जून हमारे हिसाब से मेरी जानकारी के तहत एक बेहतर मुहूर्त दिखाई दे रहा है। इस मुहूर्त में यदि हमारे देश के ओजस्वी प्रधानमंत्री माननीय Modi जी शपथ लेते हैं तो बड़ा ही शानदार परिणाम की प्राप्ति होती नजर आ रही है। मित्रों, एक संभावना के तहत या हमने एक तथ्यात्मक विचार के रूप में अपनी बातों को आपके सामने रखने की कोशिश किया हूं और वैसे किस तारीख को वह शपथ लेते हैं यह तो वक्त बताएगा। मित्रों, मैं Jyotish आचार्य Pramil chaturvedi, नमस्कार, नमो राघवाय।